Hello students, welcome to Vidya Institute, arithmetic progression class 10th का एक important question करेंगे, NCIT exemplar का, find the sum of two middle most term of the AP, ये हमारे पास एक AP गिवन है, जिसकी दो middle most term का हमें sum find करना है, ये हमारा question है, तो सबसे पहले आप देखोगे कि हमारे पास जो AP है, उसमें कितनी term है, हमें ये पतला है, लगाना पड़ेगा, तो AP लिख देते हैं पहले, ये लास्ट टर्म है कि फोर्थ रिजा, 12 और 1, 13 upon 3, यहाँ पे A है, हमारा minus 4 by 3, first term of the AP, common difference, minus 1 minus 4 by 3, minus 1 plus 4 by 3, यानि 1 upon 3, अभी हमें सबसे पहले N find करना है, क्योंकि हमें A N given है, 13 by 3, ठीक है, तो A N से पहले हम N निकालेंगे, फिर आगे करेंगे, पहले हैं, तो A N का फॉर्मला सभी अच्चों को पता है, A plus N minus 1 D equal to 13 by 3, तो minus 4 by 3, N minus 1 D की जएगे 1 by 3 लिख देते हैं, क्योंकि N find करना है, इसलिए इसलिए रहते हैं, और 13 by 3 plus 4 by 3, 17 by 3, N से लोग है, 3 से 3, तो N equal to 18, अब N equal to 18 आने का क्या मतलब है, कि जो middle term है हमारी 2, क्योंकि E1 है, तो इसलिए middle term 2 होंगी, यह E1 है, तो two middle terms are, AP या कोई भी स्रीज हो, उसमें even terms हो, तो middle term होती है, E1 plus, sorry, upon 2, and 6th वाली term, यह हमें साथ ध्यान डखना है, कि N upon 2 करेंगे, और जो भी हमारी होगा, और उससे अगली term, यानि 9 and 10th term are middle term, अब question में क्या पूछा है, sum of two, यह जो दो middle term है, इनका sum कितना होगा, A9 plus A10, तो A9 का मतलब A plus 8D, तो A9 हो गया, A plus 8D, यह हो गया, A plus 9D, 2A plus 17D, अब यहाँ पर हम D और A की value put कर देते हैं, तो A है, minus 4 by 3, और D कितना आया था हमारा, 1 by 3, LCM 3 minus 8 plus 17, 9 upon 3, तो 9 upon 3 मतलब यह हमारा था हो गया, तो sum कितना हो गया, of two middle most term, ठीक है, तो उम्मीद है सभी को आ गया होगा, समझ में, NCRT example का question था, स्क्रीन पे playlist आपको नजर आ रही होगी, arithmetic progression की, जिसमें आपको AP के काफी important question मिल लेंगे, थैंक यू वेरी मुच्छ